नमस्ते दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Toyota Innova Hycross के बारे में। ये इनोवा का हाइब्रिड वर्जन है, अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। आज हम इसके सारे वेरिएंट्स के बारे में और उनकी प्राइसिंग के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो भाइयों सबसे पहले शुरू करते हैं इंजन से। यहाँ पे दो इंजन ऑप्शंस हैं। बेसिकली दो लीटर पेट्रोल इंजन आता है और एक यहाँ पे ईवी मोड में आता है जिसमें आपको एक बैटरी और मोटर का सपोर्ट देखने को मिलेगा और एक यहाँ पे नॉर्मल पेट्रोल इंजन आता है। जो नॉर्मल पेट्रोल इंजन है वो 172 bhp की पावर और 205 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है और जो 2 लीटर हाइब्रिड इंजन है वो यहाँ पे प्रोड्यूस करता है 184 bhp और 206 Nm, जो कि बैटरी की मदद से है। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रंट सीट्स के नीचे वो बैटरी है।
दोस्तों Innova Hycross के कुल पाँच वेरिएंट्स हैं, जिसमें दो वेरिएंट्स होंगे पेट्रोल इंजन के साथ और तीन वेरिएंट्स होंगे हाइब्रिड वाले में। और जो प्रीमियम फीचर्स हैं, जैसे कि ऑटोमन वाली सीट है जो सेंटर में, जिसमें पूरा सीट ऐसे फैल जाती है जैसा कि आप देख सकते हैं, ये आपको ऊपर के वेरिएंट्स में मिलेंगे। जो टॉप वेरिएंट्स हैं जेड एक्स और जेड एक्स ऑप्शनल में ही मिलने वाले हैं। और जो बाकी नीचे के वेरिएंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल रहेंगे। और इनफैक्ट जो 21.1 की क्लेम्ड फ्यूल एफिशिएंसी है वो ऊपर के तीन वेरिएंट्स जो कि हाइब्रिड वाले हैं उनके लिए है। जो नीचे का पेट्रोल वेरिएंट वाला वर्जन है हाई क्रॉस का, यानी कि जी एस एल एफ और जी एक्स वाला, इनमें आपको अब देखते हैं इनका एक्चुअल एफिशिएंसी फिगर क्या होता है। एक अगर ऐसे अंदाज़ा लगाएं हम दो लीटर पेट्रोल इंजन के हिसाब से, तो मुझे नहीं लगता है कि 10 या उससे ज़्यादा माइलेज, 10-12 का माइलेज यही मिलेगा अगर प्रैक्टिकल रियल लाइफ में देखें तो। हालांकि जो हाइब्रिड वाली इनोवा है उसके बहुत सारे टेस्ट यहाँ पे हमने देखे हैं और किसी को 12, 15, 18 अलग-अलग माइलेज लोगों को मिल रहा है। तो इससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि 15 से 20 के बीच हाइब्रिड इनोवा का माइलेज रहने वाला है। और जो नॉर्मल आएगी Innova Hycross की बात हम ऑब्वियसली कर रहे हैं, और यहाँ पे जो नॉर्मल वाली होगी सिर्फ पेट्रोल वाली, उसका माइलेज जो है 10-12 यही रहने वाला है। भाई एक premium seven seater heavy car है और दो लीटर का बड़ा इंजन है, तो बहुत ज़्यादा माइलेज एक्सपेक्टेशन हमें इसे रखना भी नहीं चाहिए। दस बारह का माइलेज भी दे तो काफ़ी रिस्पेक्टेबल होगा मेरे हिसाब से।
और भाई अगर बात करें इसके टोटल वेरिएंट्स की ना इस गाड़ी के, तो यहाँ पे पांच वेरिएंट्स हैं। दो पेट्रोल में होंगे जी एस एल एफ और जी एक्स, और नीचे जो तीन वेरिएंट्स होंगे यानी जो ऊपर होंगे वो होगा वी एक्स, जेड एक्स और जेड एक्स ऑप्शनल, और ये तीनों होंगे हाइब्रिड ओनली में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से डिज़ाइन यहाँ पे इस गाड़ी का दिया गया है। ओवरऑल जो लेंथ है वो बड़ी है, विड्थ भी बड़ी है, और जो हाइट है गाड़ी की और ग्राउंड क्लियरेंस है वो सेम है इनोवा क्रिस्टा से अगर हम कंपेयर करते हैं तो। और यहाँ पे आपको जो टॉप मॉडल है, जो ऑप्शनल वाला वेरिएंट है, उसमें कुछ एडास वाले फीचर्स भी देखने को मिलेंगे, जैसे एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, लेन असिस्ट वगैरह देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आ, आप समझ ही सकते हैं भाई एक्सयूवी को देख करके थोड़ा बहुत टोयोटा भी अब ये सब फीचर्स लाने लगा है, वरना इनकी गाड़ियाँ तो भाई फीचर लेस हुआ करती थी। अब ये लोग फीचर्स दे रहे हैं। और अगर टायर साइज़ वगैरह की बात करें दोस्तों तो जो पेट्रोल वाले वेरिएंट्स होंगे उसमें जो बेस वेरिएंट होगा उसमें स्टील व्हील्स मिलेंगे, बाकी ऊपर आपको अलॉय व्हील मिलेगा और उन दोनों में 16 इंच के टायर्स मिलते हैं। और बाकी जो वी एक्स वेरिएंट होगा उसमें 17 इंच का अलॉय है और जो जेड एक्स और जेड एक्स ऑप्शनल है उसमें 18 इंच के अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। डिज़ाइन वगैरह अलग अलग है। और इंटीरियर आप देखें, जो प्रीमियम इंटीरियर है सॉफ्ट टच मटेरियल वगैरह के साथ, ये आपको सिर्फ और सिर्फ हाइब्रिड वेरिएंट्स में ही मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इंफोटेनमेंट स्क्रीन है 10.1 इंच वाली दी गई है 9 JBL speaker system के साथ, जो कि टॉप वेरिएंट में देखने को मिलेगी। नीचे के वेरिएंट्स में ये सारी चीज़ें नहीं हैं, वहाँ पे अलग आपको देखने को मिलेगा। बाकी जो सीट वगैरह है वेंटिलेटेड सीट आपको टॉप वेरिएंट्स में देखने को मिलेंगे और लेदर अपॉल्स्ट्री है। और बाकी जो सेवन और एट सीटर का यहाँ पे वेरिएंट के हिसाब से चेंजिंग भी देखने को आपको मिलेगा यहाँ पे। और जो लाइट्स हैं वो फुल एलईडी दी गई हैं और डीआरएल में इंडिकेटर्स वगैरह जो हैं वो टॉप वेरिएंट में आपको देखने को मिलेंगे। बाकी जो बेस वेरिएंट्स हैं उनमें सब चीज़ें नॉर्मल रहने वाली हैं। और ये आप देखें वेंटिलेटेड सीट्स का फीचर ऐड किया गया है, तो कुछ इस तरह से उसका शोकेस कंपनी कर रही है। जे बी एल का जैसे कि मैंने बताया 9 स्पीकर सिस्टम होने वाला है, एक सबवूफर होगा जिसमें से और 8 स्पीकर्स होंगे और ऑटोमन वाली सीट्स भी आपको देखने को मिलेंगी जेड एक्स और जेड एक्स ऑप्शनल वेरिएंट में। तो इसीलिए वो सिर्फ और सिर्फ 7 सीटर रहने वाली हैं, उनमें कोई 8 सीटर का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। और अगर हम बात करें सनरूफ की तो वो भी आपको टॉप मॉडल्स में ही देखने को मिलेगा जेड एक्स और जेड एक्स ऑप्शनल में, और किसी भी वेरिएंट में यहाँ पे किसी प्रकार का कोई छोटा मोटा भी सनरूफ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जेड एक्स और जेड एक्स ऑप्शनल में ही आपको पैनारोमिक सनरूफ और पावर टेल गेट मिलेंगे और बाकी के वेरिएंट में आपको नॉर्मल टेल गेट मिलेगी और कोई सनरूफ नहीं मिलेगा। और यहाँ पे जो एम I D है जिसमें हम मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले जो स्टीयरिंग व्हील के पीछे होता है, वहाँ पे 10.7 सेंटीमीटर की एम I D मिलने वाली है पेट्रोल वेरिएंट्स में। और जो हाइब्रिड वाले हैं उनमें 17.8 सेंटीमीटर की एम I D यहाँ पे देखने को मिलेगी। और यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें ना कुल मिला जुला के, तो ओवरऑल एक ये बढ़िया गाड़ी है। थोड़ा सा बूट स्पेस की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे 991 लीटर का बूट स्पेस होगा जब आप थर्ड रो को फोल्ड कर देंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे 300 लीटर के अराउंड बूट स्पेस रहने वाला है। और यहाँ पे अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग की, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है मेरे हिसाब से। और इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड वाले वेरिएंट की अगर प्राइसिंग की बात करें दोस्तों, तो ये टेक्नोलॉजी अभी काफ़ी नई है, काफ़ी ज़्यादा महंगी है बैटरी और मोटर्स वगैरह। हालांकि इसमें जो बैटरी लगी है वो लिथियम आयन बैटरी नहीं है, वो थोड़ा सा आप कह सकते हैं पुराने टेक्नोलॉजी की या फिर थोड़ी सी इन्फीरियर टेक्नोलॉजी की बैटरी यहाँ पे इस्तेमाल किया है टोयोटा ने। हालांकि टोयोटा ने यूज़ किया है तो ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही अनरिलायबल चीज़ होगी। डेफिनेटली यहाँ पे एक बढ़िया चीज़ होगी, हम एक्सपेक्ट करते हैं इतना टोयोटा से। और आठ साल की वारंटी भी वो लोग दे रहे हैं, तो इससे भी थोड़ा सा आप भरोसा कर सकते हैं कि कोई बहुत ही ख़राब बैटरी नहीं लगाया होगा उन्होंने। ये निकल मेटल हाइड्राइड करके ये बैटरी है, लिथियम आयन नहीं है, एन I am H इसको शॉर्ट में लिखा गया है। और ये 168 सेल्स हैं इसमें। तो लिथियम आयन के हिसाब से क्या गलत है क्या सही है, ये तो थोड़ा लॉन्ग टर्म में जब इसे लोग यूज़ करेंगे तभी समझ में हमें आएगा। ये आप देखिए कुछ इस तरह से इसका अडेप्टिव जो सिस्टम्स हैं, जो एडास फीचर्स हैं, वो इस तरह से काम करेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा सेफ़ और सिक्योर बनाते हैं हमारे राइड को। हालांकि हमारे रोड्स पे कितने काम का है ये, ये टेस्टिंग के बाद ही प्रॉपर पता चलेगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए इनोवा हाईक्रॉस फैंस के साथ।
अब भाई बात कर लेते हैं एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की। मेरे हिसाब से जो पेट्रोल बेस वेरिएंट होगा वो लगभग 15 से 16 लाख से स्टार्टिंग प्राइस उसकी रहनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होती है तो फिर तो मुझे नहीं लगता है कि वो वैल्यू फॉर मनी वाली बात रह जाएगी, क्योंकि बहुत सारी अलग सेवन सीटर एस यू वीज़ हैं। माना कि वो इनोवा नहीं है, टोयोटा वाली रिलायबिलिटी नहीं है, हो सकता है कि ये ज़्यादा सेफ भी हो, लेकिन भाई इंडिया एक प्राइस सेंसिटिव मार्केट है बहुत ही ज़्यादा। और यहाँ पे क्या होता है ना कि ये जो कॉन्सेप्ट आया है ये प्रीमियम सेवन सीटर का, जो जिस तरह की सीटिंग वगैरह ऑफ़र की जा रही है, ऐसी एक गाड़ी ऑलरेडी हमारे मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन उसे भाई कोई नहीं खरीदता है, बहुत ही कम बिकती है वो। और वो गाड़ी है किया कार्निवाल। जी हाँ, मैं किया कार्निवाल की बात कर रहा हूँ। इतना बेहतरीन फीचर, सब कुछ लोडेड वो गाड़ी है, लेकिन ज़्यादा बिक नहीं पाती है। क्यों? क्योंकि प्राइसिंग का इशू आ जाता है। तो I hope कि 15 से लेकर के 30 लाख के बीच ही इसका टॉप मॉडल भी प्राइस कर देगा टोयोटा, तो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल ये गाड़ी होने वाली है। आप अपना गेस कमेंट करें।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और कमेंट में आप बताइए कि आपको इनोवा हाईक्रॉस कैसी गाड़ी लग रही है, क्या ये क्रिस्टा से बेटर है। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम भविष्य में कोशिश करेंगे जैसे ही ये गाड़ी किसी नज़दीकी शोरूम पे आती है तो जाके वहाँ पे एक डिटेल्ड वॉक अराउंड बना करके आप लोगों के लिए ले आएँ। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को पूरा देखने के लिए।